अयोध्या में भव्य दीपोट्सव की तरह यूपी सरकार इस बार मतुरा में भव्य जनमोट्सव मनाने की तयारी में है साथ दिनों तक काना नगरी में इस भव्य आयोजन को मनाया चाहेगा नंद के आनंद भयो जै कनहया लाल की इस बार मतुरा की भवे जन्माश्टमी का नजरारा सारी दुनिया देखेगी कानहा नगरी की अलोकिक अनुपम छटा की गवह न सिर्फ ब्रजवासी बलकि देश विदेश से आई लाखों कानहा भक्त बनेंगे इस बार यूपी सरकार मतुरा में कृष्ण जन्माश्टमी के आयोजन को एतिहासिक और अभूत पूर्व बनाएगी देश और दुनिया के कलाकारूं का जमावड़ा होगा गली गली में जहाकी सजेगी हर गली में कृष्ण धुन सुनाई देगी साथ दिनों तक चलने वाले इस महुचसव में प्रदेश के मुख्या योगी आदितनाद खुद शिर्कट करेंगे यूपी सरकार ने आदेश दिया है कि यूध्धा में दीपूचसव की तरह मतुरा में जन्माश्टमी भी मनाई जाएगी मुक्य मंतुरी की तरफ से एक ग्रीन सिग्नल मिलने की बाद संस्कृतिक विभाग ने योध्धस्तर पर अपने तयारियां शुरू कर दी है इस बार मतुरा में 17 से 25 अगस्त के बीच भवे मीला आयूजित क्या जाएगा योगी सरकार ने भगवान राम के अउध्या वापसी के खुशी में दीपावली मनाय जाने के पौरानिक मानिता को उध्सव में उतारा है पिछले दो साल से वहाँ दीपोट्सव का भवे आयूजन हो रहा है योगे के निर्देश पर व्रंदावन में भी होली के भवे आयूजन और ब्लांडिंग की शुरू आत्थ हो चुकी है अयोध्या में दीपोट्सव को व्यापक आकार देनी के बाद योगी सरकार ने अपना फोकस मतुरा व्रंदावन किया है व्रंदावन में होली के आयोजन को पहले ही भवे रूप दिया जा चुका है अब खरश्ट जन्मूद्सव की बारी है प्रदेश के मुख्या सीम योगी इस बार मतुरा में काना के जन्मूद्सव के साक्षी हो सकते है नोड़ा से अभैकुमार के साथ गरिमा बाच पे हिंदी ख़वर मुक्यमंत्री योगी आदितनाथ आज आयुध्या के दौरे पर है जहां उनने सर्यों पूल से भगवान राम की प्रतिमा के लिए प्रस्तावित भूमी का इनिरिक्षन किया इस दोरान सीम योगी ने मंदिर आंदोलन के परियाय रहे रामचंद्र दास परमहंस को सथाने तो आज आयुध्या दौरे पर पहुंचे हुए है और इस आयुध्या दौरे में परमहंस के देने के बाद मुख्यमंत्र योगी आदितनात ने कहा कि जिस तरह से हमारी सरकार ने पिछले दो सालों में आयुध्या के लिए जो काम किया है वो पिछली किसी भी सरकार ने नहीं किया और आयुध्या का जो पैचान थी वो बाबस दिलाई है गंटी का बटन दबाईए और हिंदी खबर से जुड़ जाईए